एकादशी का व्रत आप जैसे चावल नहीं खाना है, एकादशी के व्रत में भगवान विष्णु का पूजन करना है, पंचामृत से अभिषेक करवाना है भगवान विष्णु को, और चावल चढ़ाना नहीं है भगवान विष्णु के ऊपर, तुलसी पत्र का प्रयोग करना है। एकादशी के दिन आपको ब्राह्मणों को भोज करना है। तीन काल की संध्या, प्रातः काल, दोपहर और मध्यम यानी सायं, तीनों समय पर भगवान का ध्यान करना, माला करना, एकादशी व्रत कथा की पाठ करना, व्रत कथा को सुनना, और द्वादश अक्षर मंत्र जो तुम्हें तुमने कहा कि हम शरणागति लिए हैं, तो जो द्वादश जो आपको गुरु मंत्र मिला है उस मंत्र का आप जाप करो और दिन भर जाप करो। और सायं काल अगर एक टाइम भोजन करते हो तो सायं काल ब्राह्मण भोज कराकर, कन्या भोज कराकर और फिर आप प्रसाद पाइए। फिर और वैसे तो एकादशी को प्रसाद नहीं पाना चाहिए, अगर शास्त्र मान्यता सुने तो एकादशी को व्रत फल प्रसाद नहीं पाना है, द्वादशी को व्रत का परायण करना है, यानी दूसरे दिन। ऐसा करने से एकादशी का फल प्राप्त होता है।